Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel A Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और हमारा जो ixamBee का कंटेंट है वो हमने इस तरीके से डिज़ाइन किया है कि आपकी जो तैयारी है वो 50% फास्टर हो सकती है और जिसमें आप 33% टाइम सेव कर सकते हैं। चलो अभी आते हैं हमारे वीडियो पे। तो ये वीडियो में मैंने एक ट्रेंड देखा है, ट्रेंड आपको बताने का मैं ट्राई करूँगा। एक्चुअली मेरा जो सिलेक्शन था वो इस ईयर में हुआ था, ट्वेंटी इलेवन में, 2011 में 75 वैकेंसी थी उसके टाइम पे, और 2007 में 50 थी। फिर 2015 में जब मैंने मेरी फर्स्ट बैच लॉन्च की वो था ट्वेंटी फिफ्टीन, जहाँ पर 134 थे और मेरे काफ़ी स्टूडेंट्स I think 20-25 के आसपास सेलेक्ट हुए होंगे। और अभी जो नोटिफिकेशन आया है 2022 का, यानी कि जिसका अभी इंटरव्यू प्रोसेस हो चुका है, स्टूडेंट रिजल्ट के लिए वेट कर रहे, उसमें वैकेंसी थी 238। तो अभी हम देखेंगे कि why RBI Grade B vacancies are increasing at a faster rate. देखिए मतलब ये जो ग्राफ है, मतलब कितना, मतलब हम उसको कहते हैं उसका स्लोप कितना ऐसा हाई है, ठीक है। मतलब हाई स्लोप का मतलब क्या होता है कि फास्टर रेट से वो इंक्रीज हो रहा है। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है? अभी क्या है, कुछ स्टूडेंट को लग सकता है कि सर आपने 5 दिन पहले ही एक वीडियो बनाया था जिसमें आपने कहा था कि वैकेंसी कुछ कम हो सकती है। वो देखो क्या है, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ उसका लॉजिक अगले स्लाइड पे, ठीक है। चलिए, then, then you will understand what I want to say. अभी यहाँ पर क्या था, थोड़ा सा मैं जब, मैंने जब कुछ ईयर्स लिए ना तो मैंने रैंडमली लिए, लेकिन फिर मैंने देखा कि यहाँ का जो गैप है 4 साल का है, ये 4 साल का है, और यहाँ से यहाँ, अ, जो ग्राफ, अ, गैप था वो 7 साल का। तो फिर मैंने बीच का एक ईयर लिया 2019। अगर 2019 का भी मैं यहाँ पे प्लॉट करता हूँ ना, it shows the same, same trend. तो ये गैप होगा 4 साल का, और 19 के बाद अभी, अभी 22 जो है वो 3 साल का गैप है। तो अगले साल में भी अगर देखेंगे, इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो वो अपवर्ड ट्रेंड होना चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। देखो ये स्टैटिस्टिक्स क्या होता है कि रेट्रोस्पेक्टिवली हम एनालिसिस करते हैं, आगे जाके वैकेंसी और भी बढ़ सकती है और भी कम भी हो सकती है। तो यहाँ पर कुछ लोग डेफिनेटली मुझे पूछेंगे कि सर वैकेंसीज, अ, कितनी होगी, क्या होगी, तो मैं आपको एक रफ आइडिया बता देता हूँ। इसके पीछे कोई इनसाइडर इन्फॉर्मेशन है, कुछ नहीं है, ये ट्रेंड है, कुछ है। इसके हिसाब से मुझे लगता है कि एक 250 प्लस माइनस आप यहाँ पर, अ, 10% अगर करेंगे, जनरली हम ऐसा इस तरीके से मा-, लिखते हैं, तो 10% अगर करेंगे तो ये 225 से लेके ये 275 हो सकता है, ठीक है। ये प्योर गेस है based on the previous trend, यहाँ पे कोई इनसाइडर इंफॉर्मेशन नहीं है, ठीक है। तो ये ट्रेंड है और जनरली 5 पॉइंट मैंने लिए हैं, उसमें ये फॉलो कर रहा है। अगर आप लास्ट ईयर देखेंगे 2021 तो वहाँ पे थोड़ी सी ज़्यादा वैकेंसी यहाँ पर थी, लेकिन जब हम ग्राफ बनाते हैं तो लेटेस्ट है और वो हमने एक गैप रख के एक ग्राफ बनाने का ट्राई किया है। तो अभी देखिए मैं एक आपको, अ, एक लॉजिक समझाता हूँ। जैसे मेरा इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो है 2021 में था 2 करोड़ का, 200 लाख मतलब 2 करोड़, अभी हुआ है 220 लाख, यानी कि 2.2 करोड़, मतलब ये बढ़ गया है। लेकिन अगर आप देखेंगे रियल एस्टेट की प्राइस मान लीजिए प्लस ट्वेंटी से बढ़ गई, मेरा गोल्ड जो है उसकी वैल्यू पाँच से बढ़ गई, मेरा जो बॉन्ड है उसकी वैल्यू पाँच लाख से बढ़ गई, लेकिन मेरा जो स्टॉक्स है उसकी वैल्यू माइनस टेन से बढ़ गई। यानी कि RBI में कुछ डिपार्टमेंट्स में वैकेंसी कम हो सकती है, लेकिन ओवरऑल वो बढ़ेगी। और वैकेंसी कुछ रीज़न की वजह से, कुछ डिसीजन की वजह से, मैंने लास्ट टाइम कहा कि वो जो वर्क है वो आउटसोर्स कर दिया है, उसकी वजह से, मतलब अगर मान लीजिए यहाँ पर अगर ये माइनस टेन नहीं होता तो मेरा जो इंक्रीमेंट है, अगर मान लीजिए हंड्रेड का हंड्रेड तो भी रहता तो मेरा ये जो पोर्टफोलियो की वैल्यू टू थर्टी होती, और अगर ये हंड्रेड से वन वन जीरो बनता तो जो मेरी वैल्यू है दो सौ चालीस बनती। तो ये आप ऐसा मत बोलिए कि आपने एक जगह पे आपने कहा वैकेंसी कम होगी, मैं I was talking about that particular type of work. यानी कि RBI में लास्ट वीडियो में जिन्होंने देखा नहीं होगा वो वीडियो देखने के बाद लोगों ने देखो, लोगों को क्या है ना, वो मतलब डिसीजन या कंक्लूजन बनाने में बहुत मजा आता है कि सर अभी अभी कुछ लोगों ने तो ये भी बना दिया अभी RBI की वैकेंसी नहीं आएगी, कुछ लोगों ने बनाया कि अभी RBI की वैकेंसी बहुत कम हो जाएगी। I was talking about this particular type of trend कि जहां पर मेरा ओवरऑल तो बढ़ रहा है लेकिन कुछ इसमें कम हो रहा है। तो वो जो मैंने कहा था उसमें डेफिनेटली मुझे कम लग रहा है, जो मैंने डेटा साइंस रिलेटेड कहा था, जैसे फिनटेक है, दो ऑर्गेनाइजेशन RBI ने अलग बना ली, कुछ लोगों ने ये भी कहना चालू कर दिया कि RBI का प्राइवेटाइजेशन होगा ऐसे वैसे, लेकिन आपको वो लॉजिक समझ में आया होगा, RBI ने दो ऑर्गेनाइजेशन बनाई है प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन, अगर वो नहीं बनाते तो फिर और सीटें बढ़ती, यानी कि ये अगर मेरा ट्रेंड निगेटिव नहीं होता तो मेरा जो प्रॉफिट है वो और बढ़ता। ये सिंपल लॉजिक है। लेकिन क्या है, कुछ लोगों को ऐसे स्पेसिफिक कंक्लूजन बनाने में मजा आता है। ठीक है, ये आपको समझ में आ गया कि ट्रेंड क्या चल रहा है, बहुत चल। अभी इसमें इसके पीछे के रीजन देखने पड़ेंगे, ऐसा तो नहीं हो रहा है हवा में चलो बढ़ रहा है, क्यों, कुछ किसी भी रीजन के पीछे कुछ रीजंस हो सकते हैं। अभी मैं जो आपको बताऊंगा वो कुछ लिमिटेड रीजंस हो सकते हैं, मान लीजिए, ठीक है, कुछ रीजन जो अभी मुझे पता चल रहे हैं, अदरवाइज यहाँ पर ज़्यादा रीजंस भी हो सकते हैं। तो अभी ना एक थोड़ा ट्रेंड देखते हैं कि RBI का जो ओवरऑल स्ट्रेंथ है, एम्प्लॉयज मतलब यहाँ पे सारे ऑफिसर्स है, क्लर्क्स है, सारे मतलब क्लास फोर के होते हैं वो सारे लोग यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर दो नाइनटीन नाइन्टी फोर में देखो थर्टी थ्री थाउजेंड, फिर टू थाउजेंड वन में ट्वेंटी नाइन या थर्टी थाउजेंड के आसपास था, अठारह हज़ार है, और अभी तो बारह हज़ार के आसपास है। यानी कि ओवरऑल स्ट्रेंथ RBI का देखो पचास परसेंट से भी यहाँ पर कम हुआ है, ठीक है। तो ये क्या है, ओवरऑल स्ट्रेंथ की बात करें। अभी इसमें हम बाइफर्केशन करेंगे तो आपको एक अच्छा सा ट्रेंड समझ में आ जाएगा। तो अभी देखो ये है दो हज़ार एक, ग्यारह और इक्कीस का, यहाँ पर यह है total number of employees and number of officers, ठीक है। अभी अगर आप देखेंगे ऑफिसर्स, देखो ये है ऑफिसर्स का नंबर थोड़ा सा ओवरऑल कंपैरिजन में ज़्यादा है। अग-, अगले स्लाइड में मैं आपको परसेंटेज, तो यहाँ पर देखिए 2001 में क्या था, ये, ये जो ऑफिसर्स का परसेंटेज देखते हैं हम, परसेंटेज यहाँ पर था 24%, ठीक है। 2006 में क्या हुआ, 31%, 2011 में 45%, 44%, 51%। ये ट्रेंड बहुत इंपॉर्टेंट है कि RBI में अभी क्या हो रहा है कि ऑफिसर का जो परसेंटेज है वो बढ़ रहा है। अगर आप बाकी देखेंगे overall total number of employees देखो, ये काफ़ी ड्रास्टिकली डिक्रीज हो रहा है, लेकिन ऑफिसर का जो प्रपोर्शन है उसमें वो बढ़ रहा है। यानी कि कुछ काम ऐसे हैं कि अभी वो सारे लोग करते हैं, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं कि पहले क्या था किसी पर्टिकुलर काम के लिए एक अलग से क्लर्क हुआ करता था, और यहाँ पर ऑफिसर जो है, अब अब बैंकों में भी ये सेम ट्रेंड है, बैंकों में भी सेम ट्रेंड है कि जो ऑफिसर्स का परसेंटेज निकालेंगे तो वो इंक्रीजिंग है। इसका मतलब है ऑफिसर्स की ज़रूरत है। एक तो ओवरऑल काम में भी, मतलब अभी गवर्नमेंट बोल रहा है कि कुछ छोटे मोटे काम होते हैं वो आपको करना है। मतलब अभी जैसे मान लीजिए एक आपको क्यूबिकल दिया है, ठीक है, क्यूबिकल दिया है तो वो क्यूबिकल के आप इंचार्ज हुए, जैसे एजीएम है मान लीजिए, ठीक है, एजीएम है तो आपका जो कबर्ड होगा वो यहाँ पे रहेगा, यानी कि आप अपना अपना ये यहाँ से फाइल निकाल लेंगे। पहले क्या था, ऐसे काम के लिए अलग से <clears throat> क्लास फोर के क्लास एम्प्लॉई हुआ करते थे, ठीक है। अभी ये कम होगा, इसका मतलब है वो स्ट्रेंथ अभी कम होगी। ये तो काम कर सकते हैं ना, ये तो कोई बड़ा काम नहीं, कोई ऐसा मत कहो कि ये हमको सबको काम करवाने हैं, ठीक है। तो ये है। और दूसरा एक है रीज़न, मुझे ये लगता है कि अभी ना नए नए डिपार्टमेंट, जैसे रिस्क मैनेजमेंट डिपार्टमेंट है, अभी फिनटेक डिपार्टमेंट है, काफ़ी सारे डिपार्टमेंट नए नए आ रहे हैं। अभी सीबीडीसी है, उसके लिए अलग लोग लगेंगे, ठीक है। ये जैसे मैंने आपको पोर्टफोलियो वाला एग्जाम्पल समझाया कि ओवरऑल तो ऑफिसर्स का नंबर बढ़ रहा है, आप देख रहे हैं, ठीक है, लेकिन कुछ डिपार्टमेंट में कम हो सकते हैं, कुछ काम प्राइवेट भी हो सकते हैं, जैसे मैंने आपको एग्जांपल बताया RBIT, RBIT and R RBIH, ठीक है, ये दो ऑर्गेनाइजेशन जो है, अगर ये नहीं बनती, अगर ये नहीं बनती तो RBI का रिक्रूटमेंट 30-40 से बढ़ जाता, ठीक है, ऐसा। लेकिन ओवरऑल अगर आप ट्रेंड देखेंगे तो ये मतलब 2000, मतलब ऐसा लग रहा है कि बाकी ऑर्गेनाइजेशन में वैकेंसी कम कम हो रही है और यहाँ पे बढ़ रही है, क्योंकि RBI में officer level, higher level, intellectual level का जो काम है वो आगे बढ़ेगा ही, ठीक है। और अभी जो मैंने डेटा दिया है वो ऐसा नहीं मन से दिया है, ये 2007 वाला है जिसमें वैकेंसी थी, बाद में ये मैं जब था उस टाइम की वैकेंसी थी सेवन फाइव टू, मैंने जब फर्स्ट बैच लॉन्च किया वो था 134, और अभी ये लेटेस्ट जो अभी चल रहा है इसका रिजल्ट 2-4 दिन में आएगा, उसका टोटल वैकेंसी है 238, यानी कि ये जो नंबर है काफ़ी बढ़ रहा है। RBI को हायर लेवल के लोग चाहिए, ठीक है, इसलिए। और मैंने रेंज आपको बता दिया है तो आपको और थोड़ा सा बड़ी रेंज चाहिए तो 200 से 300 के आसपास रहेगी। लेकिन देखो अगर 195 आएगा तो आप छोड़ने वाले हैं क्या प्रिपरेशन, 150 आएगा तो आप छोड़ने वाले हैं क्या, 120 आएगा आप छोड़, देखो कोई नहीं छोड़ेगा, वो सिर्फ हमारा डिस्कशन के लिए या साइकोलॉजिकल पर्पस के लिए रहता है। जिसको RBI करना है ना, वो देखो 50 भी वैकेंसी थी लोगों ने किया, 270 भी वैकेंसी थी लोगों ने किया, तो वो बस एक थोड़ा सा डिस्कशन के लिए एक फील गुड फैक्टर होता है, चलो चलो करते हैं। इस बार देखो एसएससी ने क्या किया, एक्चुअली एसएससी में ना नॉर्मल वैकेंसी 10,000 ही, उन्होंने क्या किया पोस्टल असिस्टेंट वाली यहाँ पे ऐड करके 20K किया, लेकिन इसकी वजह से ना नंबर ऑफ एप्लीकेशन में बहुत ड्रास्टिक चेंज हुआ है, 38 लाख एप्लीकेशन आए, मैं एसएससी की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसलिए यह है कि यही ट्रेंड मेंटेन रहेगा। और मैंने ये एग्ज़ाम की डेट भी बता दी है मैंने आपको, अब क्या चाहिए आपको मुझे बताइए। फेज़ 1 का एग्ज़ाम होगा मिड अप्रैल 2023 में, फेज़ 2 का एग्ज़ाम होगा फर्स्ट वीक ऑफ मई में 2023 में। नोटिफिकेशन अगर आप पकड़ लेंगे तो मार्च फरवरी के एंड में आ जाएगा। देखो क्या है, मतलब इतना पहले से बनाया है और मैंने प्लान भी बना के दिया है। ये जो है 120 दिन का प्लान है, आप जाके बस ये प्लान देखिए। फ्रेशर्स के लिए अलग प्लान है, वर्किंग प्रोफेशनल के लिए अलग प्लान है, बिल्कुल प्रॉपर, मतलब ऐसा 120 है, इसमें सैटरडे संडे ऑफ रखे हैं, क्योंकि क्या है ना लोग इतना टाइट प्रोग्राम बनाते हैं ना, एक अगर मान लीजिए मिस हो गया ना तो पूरा प्लान खराब हो जाता है। मैंने मैंने ऐसे नहीं किया। किसी का मान लीजिए वीक में 3 दिन भी अगर जाते हैं, 3 दिन भी अगर जाते हैं तो वो सैटरडे संडे मतलब एडजस्ट कर पाएगा। यही रीज़न है कि मैंने ये जो प्लान है ये बहुत सिस्टमेटिक वे में बनाया। इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में देता हूँ, वो डाउनलोड कीजिए। बहुत बड़ा प्लान है, 10-15 पेज का प्लान है, वो देखिए। और एक अगर आप एक एक लाइन पढ़ के देखेंगे ना तो आपको मज़ा आएगा, आपका बहुत टाइम सेव हो जाएगा। और इस एंगल से आप पढ़ाई करेंगे तो आपके जो सक्सेस का जो हम वो बोलते हैं पॉसिबिलिटी, वो काफ़ी बढ़ जाएगी। ये प्लान डाउनलोड कीजिए। और अगर आपको मतलब, अ, हमारे कोर्स ज्वाइन करना है, हमारे कोर्स के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो मैं आपको नंबर देता हूँ, तो ये नंबर पे आप कॉल कीजिए nine two zero five five two four zero two eight, तो आपको यहाँ पर एडिशनल इन्फॉर्मेशन। तो बस यही था इस वीडियो में, आपको ये बताना है, क्योंकि वो जो मैंने उस टाइम वीडियो बनाया था ना, क्या होता है एक छोटा सा हम बोलते हैं ना छोटी सी इन्फॉर्मेशन, उससे लोग बहुत बड़ा कंक्लूजन निकाल लेते हैं। एक्चुअली मुझे उसी टाइम बनाना था, लेकिन बीच में मुझे थोड़ा कोर्स रिलेटेड काम था, इसलिए थोड़ा सा इसको लेट हुआ। अदरवाइज बहुत ही अच्छा ट्रेंड है। अगर आप पंद्रह साल की पंद्रह साल पुरानी बात देखेंगे तो इतने कम वैकेंसी पे लोग प्रिपरेशन करते थे। मेरे टाइम पे 75 वैकेंसी थी, मैंने जब फर्स्ट टाइम मेरा कोर्स लॉन्च किया 134 थी, अभी उसके नियर अबाउट डबल के आसपास वैकेंसी चल रही है। बहुत अच्छा जॉब है। और RBI के बारे में आपको, आपको और कुछ अगर जानना है तो मुझे डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में आप वहाँ पर पोस्ट कीजिए, मैं उसके बारे में डेफिनेटली वीडियो बनाऊंगा। So thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.